Capital smart city overseas prime one, sector B और Sector A में इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as the last week of January 2024। इस सीरीज़ में हम ट्राई करेंगे सेक्टर Overseas Prime की भी पूरी series block wise, sector wise, A B C D onwards, और इसी तरह Overseas East की भी अल्टरनेटिव डेज़ पे, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो डिटेल जो थी डेवलपमेंट के हवाले से अपडेट थी Overseas East Sector A की मैंने पोस्ट की थी, इसी तरह ये Overseas Prime की वीडियो है। तो हम अल्टरनेटिव डेज़ पे, यानी एक दिन Overseas East की, नेक्स्ट डे फिर Overseas Prime की मैं पूरी सीरीज़ बना दूंगा। इन दोनों ब्लॉक से फ्री होके, इन दोनों डिस्ट्रिक्ट से फ्री होके, फिर उसके बाद नेक्स्ट जो हम सीरीज़ बनाएंगे ओवरसीज़ सेंट्रल और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक वन जो अभी इस वक्त ऑन ग्राउंड प्लॉट है उनके हवाले से बनाएंगे, ताकि इन मेंबर्स की जिनकी इन्वेस्टमेंट है capital smart city में, तो इस पूरी सीरीज़ में उनको किसी भी डिस्ट्रिक्ट में किसी भी सेक्टर में हो उनको काफ़ी हद तक हेल्प मिल जाएगी कि इस वक्त उनकी ब्लॉक में डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। Sector A Overseas East की जो लिंक है वीडियो की वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ताकि जिन मेंबर्स के वहाँ प्लॉट हैं वो उसको भी देख सकें। अगर हम बात करें जी Overseas Prime one sector A और Sector B की, तो Overseas Prime Sector A जो है बेसिकली वहाँ पे तो एज सच मेंबर्स को प्लॉट्स की एलोकेशन नहीं की गई, वहाँ पे सिर्फ दो स्ट्रक्चर ही हैं, वो मैं बाद में बात करता हूँ। पहले हम Sector B की बात कर लेते हैं। Sector B में जो है वो तीन तरह के प्लॉट्स हैं यहाँ पे सोसाइटी के साथ जो ऑफर किए गए, बल्कि इनफैक्ट पांच तरह के प्लॉट हैं जो ऑफर किए गए थे। रेजिडेंशियल कैटेगरीज की बात करें तो एक कनाल के प्लॉट हैं यहाँ पे पचास बाई नब्बे स्क्वायर यार्ड्स में बात करें तो टोटल प्लॉट जो बनते हैं यहाँ पे फाइव हंड्रेड स्क्वायर यार्ड के प्लॉट बनते हैं। सेकंड बनते हैं यहाँ पे बारह मरला के प्लॉट, बारह मरला का प्लॉट चालीस बाई अठासठ का प्लॉट है, forty by sixty eight square yard में बात करें तो थ्री हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है। थर्ड is seven मरला का plot thirty by fifty three square yard में बात करें तो टोटल प्लॉट जो बनते हैं यहाँ पे वो बनते हैं आपके वन सेवेंटी फाइव स्क्वायर yard के। राइट now जो कमर्शियल की आप लेन वन देख रहे हैं, यहाँ पे चौथी कैटेगरी के प्लॉट आते हैं जो कि बनते हैं आपके चार मरला के कमर्शियल, जिनका साइज़ बनता है twenty five into thirty six, पच्चीस बाई छत्तीस स्क्वायर यार्ड में बात करें तो वन हंड्रेड स्क्वायर यार्ड। अगर हम बात करें Sector B की ओवरऑल डेवलपमेंट की, तो राइट now इसमें जितने Sector A और Sector B के कमर्शियल्स बनते हैं उनके साथ जो सर्विस रोड और जो प्लस पार्किंग है उस पर काम हो रहा है। वैसे ओवरऑल Sector B की डेवलपमेंट जो अपनी फाइनल स्टेजेस पे है, जिसमें आपको स्ट्रीट का जो प्रॉपर कारपेटिंग काम है, जो फ्रेश कारपेटिंग हुई है, जो एसफाल्ट आपको कुछ नज़र भी आ रहा होगा बैक साइड पे, ब्लैक टॉप एसफाल्ट, ये सारा एरिया जो कंपनी की तरफ से अभी इसको फिजिकल फॉर्म में पोजेशन में लाया जा चुका है। अगर हम बात करें इन जनरल फिनिशिंग की कि Sector A और बी के अंदर जो फाइनल प्लॉट्स की फिनिशिंग है, जिसमें आपकी आपका रोड के फुटपाथ्स लगना, स्ट्रीट लाइट्स का लगना, हॉर्टिकल्चर का काम होना, जैसे Overseas East में आपको नज़र आता है उस लिहाज से, तो उस लिहाज से भी वो काम आपको तकरीबन अगले दो से तीन महीने में या कह लें कि मिड ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी फोर वो काम भी आपको मुकम्मल हुआ हुआ नज़र आएगा। राइट में जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये आपकी बनती है स्ट्रीट वन की, जिसपे प्लॉट नंबर वन से प्लॉट नंबर थर्टीन बनते हैं कनाल के, और ये सारा एरिया लेफ्ट साइड पे आपको नजर आ रहा है, ये इस वक्त डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है। और शुरू में जो आपको लेफ्ट साइड पे लेन, लेन वन के जहाँ पे आपको मशीन खड़ी नजर आ रही है, लेफ्ट साइड पे जो प्लॉट्स हैं ये चार मरला के कमर्शियल्स हैं, और उसकी बैक साइड पे एक छोटा पार्क भी मौजूद है जो कि लेन टू पे और लेन थ्री से एडजसेंट प्लॉट्स हैं उस पर वाक़ है। अगर हम बात करें जनरल के यहाँ पे अभी Overseas Prime की पोजीशन के हवाले से, तो Overseas Prime की जो नोटेबल बात है वो ये है कि सोसाइटी की तरफ से यहाँ पे जो प्लॉट्स ऑफर किए गए थे वो फोर्टी परसेंट पे विद पोजेशन ऑफर किए गए थे, यानी कि जिन भी मेंबर्स ने प्लॉट यहाँ पे बुक करवाए थे तो सोसाइटी ने अर्ली डेज़ में उनको ये फेवर दे दिया था कि आप सिर्फ फोर्टी परसेंट डाउन पेमेंट दे के यहाँ पे पोजेशन ले सकते हैं। In general sector A B C D E F G H यहाँ तक जो काम है बिल्कुल मुकम्मल है। आगे आता है आई जे के एल एम, वो जो ब्लॉक बनते हैं जे के एल एम वाले ब्लॉक, उनमें अभी तक जो है पोजेशन अवेलेबल नहीं है। तो मोस्टली मेंबर्स ने किया ये था कि एलोकेशन अपनी इन्हीं ब्लॉक में ली थी, तो इस लिहाज से मोस्टली मेंबर्स को यहाँ पोजेशन मिल गया। अभी जिनके नॉन बैलेटेड प्लॉट थे या जिनकी इंस्टॉलमेंट्स क्लियर नहीं थी उन प्लॉट्स को बाद में वहाँ पे दिया गया था प्लॉट्स, लेकिन इन केस जिन आपके प्लॉट वहाँ पे हैं तो मोस्ट प्रॉब्ली अगले छः माह से एक साल के अंदर वो वाला एरिया भी क्लियर हो जाएगा, जिसकी सबसे बड़ी एग्जांपल सेक्टर एम का मरकज़ कमर्शियल है, जिसकी लैंड सारी क्लियर हो चुकी है और वहाँ पे इस वक्त डेवलपमेंट जो है वो फुल पेस के साथ जारी है। राइट में जो फुटेज आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये बारह मरला कमर्शियल प्लॉट रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं जो Sector B में वाक़ हैं। और इस पर अगर मैं स्ट्रीट्स का या लेन की बात करूं तो इस पर लेन सेवन और लेन एट के प्लॉट बनते हैं, उसके अलावा लेन नाइन के प्लॉट्स बनते हैं। स्ट्रीट्स की बात की जाए तो फाइव, सिक्स और सेवन स्ट्रीट के प्लॉट्स बनते हैं जो इस वक्त आपको फिजिकली ज़मीन पर नज़र आ रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सात मरला के प्लॉट्स बनते हैं जो कि लेन nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen पे बनते हैं। और अगर हम स्ट्रीट्स की बात करें तो उसमें सिर्फ स्ट्रीट एट के प्लॉट्स आते हैं ऐसा जिसमें, क्योंकि इसमें ज़्यादा जो प्लॉटिंग है सात मरला प्लॉट को लेके वो जो है आपकी हॉरिजॉन्टल फॉर्म में है, वर्टिकल फॉर्म में नहीं है। अब बात करते हैं सात मरला की Sector B में प्लॉट की और कनाल की और बारह मरला प्लॉट की। बारह मरला और जो कनाल के प्लॉट है उनकी जो रोड की एसफाल्ट और कार्पेटिंग है मुकम्मल हो चुकी है। सात मरला प्लॉट में जो सिल रिवर से एडजस्टेंट अभी आप फुटेज देख रहे हैं लेन फिफ्टीन की, इस वाले एरिया से लेके अगर हम बात करें तो लेन नंबर नाइन तक जितने एरिया बनता है उन पर सीवरेज काम हो चुका है। रोड्स का जो कहते हैं कि प्रॉपर जो कटिंग होती है, यानी जो रोड का डिज़ाइन निकलना होता है या रोड की जो प्रॉपर शेप निकलनी होती है वो सेट की जा चुकी है। अभी यहाँ पे कॉम्पैक्शन का काम रहता है, उसके बाद यहाँ पे कॉम्पैक्शन के बाद एसफाल्ट और फिर कार्पेटिंग काम रहता है ब्लैक टॉप वगैरह का, तो वो काम अभी होने में मोस्ट प्रोबेबली अगले दो से तीन महीने का टाइम लग सकता है। मोस्ट प्रोबेबली जिन मेंबर्स के पास पोजेशन होगा जब वो अप्लाई करेंगे तो टिल द टाइम आपका पोजेशन हो के प्लॉट आपका क्लियर होकर आएगा तब तक ये काम यहाँ पे मुकम्मल हो चुका होगा। तो एक्सपेक्ट करते हैं कि आने वाले दिनों में इस काम पर भी तेज़ी से मुकम्मल किया जाएगा। अभी Sector A की बात करें तो यहाँ पे नाइन पॉइंट थ्री मरला के प्लॉट्स हैं जो मेरे ख्याल में टाउन हाउसेज या विलास की फॉर्म में सेल किए जाएंगे लेटर स्टेज पे कंस्ट्रक्शन करने के बाद। और उसके बैक साइड पे लेन थ्री के प्लॉट्स बनते हैं जो आपको एंड वाली लेन नज़र आ रही है, ये लेन थ्री पे कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो कि फ्रंट बैक ओपन होंगे। इन प्लॉट्स को अभी तक सोसाइटी की तरफ से ऑफर नहीं किया गया। इनके सामने जो रोड है वो सिक्सटी एट फीट की रोड है। अगर हम बात करें नाइन पॉइंट थ्री मरला के प्लॉट के बिल्कुल सामने जो लेन टू पे वाक़ हैं उनके अपोजिट साइड पे तो आपको कॉलेज का कैंपस नज़र आता है। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो नाइन पॉइंट थ्री मरला Sector A के प्लॉट बनते हैं, इनके सामने जो कॉलेज वाला एरिया बनता है, इसकी क्यों इतनी इंपॉर्टेंस है, वो इसलिए कि कैपिटल, अक्सर मैं कमेंट्स पढ़ रहा होता हूँ मेंबर्स के वीडियो पे, तो अक्सर मेंबर क्रिटिसाइज़ करते हैं एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के हवाले से कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के पोजीशन ने दिया। कहते हैं कि एग्जीक्यूटिव ब्लॉक का पोजीशन से ज़्यादा सोसाइटी का फोकस ये कि साइट पे कंस्ट्रक्शन कर रही है, बिल्डिंग्स बना रही है। जैसे मैंने कल ट्वेंटी टू कनाल वाले प्रोजेक्ट की वीडियो लगाई थी, I guess वो जो हार्मनी रेजिडेंस अपार्टमेंट्स हैं, तो उसके बाद मेंबर्स ने मोस्टली कमेंट किया था कि यार ये अब कॉलेजेस, स्कूल, हॉस्पिटल्स की चीज़ें बन रही हैं लेकिन एग्जीक्यूटिव ब्लॉक डिलीवर नहीं हो रहा।
ये जो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक टोटल हार्डली पंद्रह परसेंट या दस परसेंट बनता होगा टोटल सोसाइटी के एरिया का। ये जो अम्यूनिटीज़ हैं ये रिमेनिंग नाइन्टी परसेंट मेंबर्स के लिए हैं। अब एक मेंबर है जिसका साइड पे भी मोस्ट प्रोबेबली जो एंड तक देखेंगे दो हज़ार चौबीस के तो आपको तकरीबन पाँच सात सौ घर तो मिनिमम नज़र आएंगे ना, क्योंकि तेरह चौदह घर अभी मुकम्मल हो गए हैं और अभी दो तीन फैमिलीज़ और हैं जो इस मंथ के एंड तक यानी फरवरी के एंड तक जो भी स्टार्ट हो रहा है उस पर मूव करने वाले हैं, उनके घरों की कंस्ट्रक्शन मुकम्मल हो गई है, यानी पोजेशन हैंड ओवर हो गया है। अब वो जो मेंबर्स जब मूव करेंगे तो उनके बच्चों ने स्कूल जाने के लिए जो उनकी बेसिक नेसेसिटी है वो उनको होना वहाँ पर ज़रूरी है, अदरवाइज साइट में मूव करने का कोई सेंस नहीं बनती कि आपके बच्चों ने स्कूल जाना है और आप स्कूल capital smart city की साइड से आके इस्लामाबाद में बच्चों को छोड़ने आ रहे हैं तो आपका डेली बेस पे इतना ज़्यादा कम्यूट होगा कि आपके लिए वो फिजिबल नहीं है। अगर यहाँ पे जिन बच्चों के जिनके मेंबर्स के बच्चे कॉलेज जाते होंगे उनके लिए अगर ये फिजिबिलिटी नहीं है, जो गर्ल्स कॉलेज और बॉयज़ कॉलेज है तो डेफिनेटली उनको भी यहाँ पे आना पड़ेगा सेंट्रल इस्लामाबाद में। थर्ड इज़ जिन मेंबर्स को हॉस्पिटल की रिक्वायरमेंट है यानी हेल्थ केयर की फैसिलिटी रिक्वायरमेंट है, उन मेंबर्स को भी इस्लामाबाद आना पड़े तो सोसाइटी का पर्पज़ ख़त्म हो जाता है, यानी capital smart city का पर्पज़ ख़त्म हो जाएगा। जो पचास हज़ार कनाल डिलीवर किया हुआ ज़मीन पे वो यूजलेस हो जाएगा। इसलिए बिल्डिंग्स जो हैं specifically school, college, hospitals, parks, ये अम्यूनिटीज़ जो हैं ये नेसेसिटी हैं नाइन्टी परसेंट मेंबर्स के लिए जिनके ऑलरेडी प्लॉट्स पोजेशन में आ चुके हैं। बाकी एग्जीक्यूटिव ब्लॉक के मेंबर्स के हवाले से मैं बात करूं अगर तो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक स्टिल लिटिगेशन में है, स्टिल उसके मसले मसाइल हैं, उसके मसले रिजॉल्व होने के करीब नहीं आ रहे। अगर आपसे हो सके तो मोस्ट प्रोबेबली मोटरवे के अपोजिट साइड पे बहुत जल्दी आपको मेंबर्स को कन्वर्जन ऑफर कर दी जाएगी जहाँ पे पोजेशन अभी आएगा। तो मेरा ख्याल है कि इसके अलावा कोई फिजिबल सोल्यूशन नहीं बनता। इस वक्त अपनी स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो स्पेसिफिकली वो ये Sector B और ए के हवाले से है, Overseas Prime के। लास्ट जो मैंने वीडियो पोस्ट की थी वो Sector A के हवाले से थी। अब दो सीरीज़ को, दो डिस्ट्रिक्ट्स को हम अल्टरनेटिव लेके चलेंगे। अल्टरनेटिव डेज़ पे पहले Overseas East की मैंने वीडियो पोस्ट की थी और इसके साथ साथ आगे मैं Overseas Prime की इसी सीक्वेंस में पहले फिर बी की वीडियो, फिर इसके साथ फिर आगे सी की वीडियो, इधर फिर सी की वीडियो, इधर डी की वीडियो। इधर चूँकि ए ब्लॉक जो है वो ऑलरेडी कंपनी के पास है इटसेल्फ और इसलिए कंपनी ने उसको सेल में नहीं लाया। अब डिस्कस करते हैं जी हम Overseas Prime वन में Sector A और बी की प्रीमिसेस को और उसकी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। First of all sector A और बी की प्रीमिसेस की हम नॉर्थ साइड चार साइड्स की बात कर लें। नॉर्थ साइड पे इसके चहान डैम की प्रीमिसेस आती हैं। अगर आपकी यहाँ पे प्रॉपर्टी है तो डेफिनेटली आपको इसका बड़ा ईजी व्यू मिलता है, यानी कि बड़ा अच्छा व्यू मिलता है वाटर बॉडी का इस्लामाबाद में रहते हुए। सेकंड हम बात करें ईस्ट साइड पे तो इसके यहाँ पे सोसाइटी का कैंप ऑफिस है जो लेटेस्ट स्टेज पे कोई डिस्ट्रिक्ट को ब्लॉक बना दिया जाएगा। और इस तरफ से पीछे वाली साइड पे देखें तो यहाँ पे ये रिंग रोड का पॉइंट बनता है। अब ये जो आपको मेरा शरीफ लिखा नज़र आ रहा है ये इस जगह से रिंग रोड का पॉइंट गुजर रहा है। तो अगर मैं इस सेक्टर से ए और बी से देखूं रिंग रोड के डिस्टेंस को तो पहले मैं वो भी मेजर कर लूँ। इसका अप्रॉक्सीमेट डिस्टेंस जो बनता है मेरा शरीफ का बनता है अप्रॉक्सीमेट 2.37 किलोमीटर का, और रिंग रोड की लूप्स वगैरह जब बनेगी तो यहाँ तक आ जाएगा तकरीबन अराउंड को 2 किलोमीटर के आसपास। यहाँ पे रावलपिंडी रिंग रोड का जो चक्री इंटरचेंज है उसकी प्रीमिसेस आती हैं। और इसकी सबसे बड़ा benefit overseas prime sector A और बी को इसलिए मिलेगा कि आप पिंडी और इसके साथ साथ जो जीटी रोड से शहर हैं, जो जीटी रोड के ऊपर शहर हैं, गुजर खान है, दीना, मंगला, आपके आज़ाद कश्मीर है, फिर आगे गुजर गुजरांवाला है, गुजरात है, इन शहरों को बड़ा ईजिली कम्यूट कर सकते हैं। तो जो मेंबर्स इन शहरों के रहने वाले हैं उनके लिए यहाँ पे फिजिबिलिटी अच्छी है कि आप इंटरचेंज से दो किलोमीटर के फासले पे आपका प्लॉट होगा। अगर हम बात करें जी इसकी वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड पे इसके सिल रिवर है और सिल रिवर के साथ यहाँ पे हैमिल्टन हिल ब्लॉक्स हैं, हैमिल्टन हिल ब्लॉक है, सिंगुलर है। यहाँ पे हैमिल्टन हिल जो ब्लॉक है इसके अंदर जो है वो 9.3 मरला, 15 मरला और इसके अलावा 20 मरला के विलाज ऑफर किए जा रहे हैं। 9.3 मरला यहाँ पे 5 करोड़ रुपीज़ का, 15 मरला का विला यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है 7 करोड़ का, और जो कनाल का विला यहाँ पे ऑफर किया जा रहा है आपको 10 करोड़ रुपीज़ का। अगर आप यहाँ पे Sector A में इस जगह से हैमिल्टन हिल का डिस्टेंस देखें, या मैं अगर सिर्फ एक बीच में मेजरमेंट देखूँ तो रोड के इस तरफ अराउंड को कह लें कि 200 मीटर के फासले पे आपको जो 10 मरला का घर मिलेगा, ये बल्कि इससे भी नज़दीकी डिस्टेंस बनता है, मैं आपको मज़ीद क्लोजली दिखा देता हूँ। अब ये वाली स्ट्रीट देखें, ये हैमिल्टन हिल पे यहाँ पे अगर ऑफर किया जाएगा 9.3 मरला का विला, फॉर इंस्टेंस अगर हम प्राइस लगाएं तो let's say 163 metres पे, तो 9.3 मरला का विला आपका बनता है 5 करोड़ रुपीज़ का। आप यहाँ पे 12 मरला के प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन करें, प्लॉट की कीमत आप देख लें, यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से जो ऑफर किया गया था I think 54 lakh का प्लॉट था, डेवलपमेंट चार्जेस मिला के आपको साठ बासठ लाख का प्लॉट पड़ता है या पैंसठ लाख का प्लॉट पड़ता है। उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन करें तो इससे हाफ प्राइस में आप इसे दो मरला बड़े साइज़ का विला कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। जो हैमिल्टन हिल विला को यहाँ से इस वाले विला को यहाँ पे 9.3 मरला विला या 15 मरला विला को व्यू मिलना है, वही व्यू इस विला को मिलना है, यानी इसको भी आगे पीछे वाटर बॉडी का व्यू मिलना है, चाहन डैम की प्रीमिसेस का, इसको भी वही व्यू मिलना है। इसके साथ साथ हैमिल्टन हिल्स के विलास को जो पीछे ये वाला व्यू मिलना है, ये आपके मोटरवे के साथ जो ये सारी एडजेसेंट एरिया है, वही व्यू इसके लिए जनरेट होना है। अगर हम बात करें इसके साथ साथ अगर इसकी मैं 360 एलिवेशन की बात करूँ, चलिए मैं पहले चार साइड्स कंप्लीट कर लूँ। North side Chahan dam, east side ring road, west side पे हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक। उसके अलावा अगर हम बात करें साउथ साइड पे, नीचे वाले साइड पे ए और बी ब्लॉक है, तो यहाँ पे Sector C और Sector D की प्रीमिसेस हैं। ये ओवरऑल चार साइड्स होगी। अगर हम 360 डिग्री एलिवेशन में देखें इस, इस लैंड को, तो आपका बेसिकली लैंड जो बनती है वो इस तरह से बनती है। ये आपकी प्रीमिसेस हैं। इस साइड से जो विला का जो फेसिंग यानी कि मोटरवे वाली साइड पे होंगे तो उनको ये वाला व्यू मिलेगा 360 डिग्री में, साथ वाटर बॉडी का व्यू मिलेगा। अब जिन विलास की लोकेशन फेसिंग इस तरफ है, यानी मैं इसको रोटेट कर देता हूँ, जिन विलास की फेसिंग जो है वो ऑपोजिट साइड पे है उनको ये वाला व्यू मिलेगा। तो उस लिहाज से भी यहाँ पे फिजिबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी बन जाती है जिन मेंबर्स के पास यहाँ पे ऑप्शन है, क्योंकि उनकी किस्तें भी रहती हैं अभी कुछ थोड़ी बहुत इंस्टॉलमेंट्स बाकी हैं, फोर्टी फिफ्टी परसेंट इंस्टॉलमेंट पेड है शायद। अगर आप यहाँ रीसेल में प्रोडक्ट बाय करते हैं तो यहाँ पे भी आपको अच्छा खासा बेनिफिट मिलेगा इन टर्म्स ऑफ कि आपके नेबरहुड में जो सोसाइटी की तरफ से लग्जरी प्रॉपर्टीज़ हैं वो लॉन्च की जाएंगी। अपोजिट साइड पे लामायर है, लामायर के साथ यहाँ पे मेरा ख्याल है कि तीन चार लाख रुपया यार्ड्स के हिसाब से बेसिक रेट निकाला जाएगा। तीन चार लाख का मतलब है यहाँ पे पंद्रह करोड़ से बीस करोड़ रुपया कनाल का रेट होगा, जो कि यहाँ पे डेफिनेटली अपार्टमेंट के प्लॉट हो सकते हैं या उसके अलावा साथ साथ यहाँ कमर्शियल प्लॉट हो सकते हैं। तो उस लिहाज से भी आपको व्यू अच्छा बनता है। अगर हम देखें इस साइड से एक अच्छा व्यू Sector A और बी के लिए वो बनता है आपका ये वाला व्यू कि आपको इस साइड पे क्रॉस में बीच में कोई ऐसा जो रुकावट नहीं है, सिवाय ये हैमिल्टन हिल विला का जो ब्लॉक का व्यू मिलना है, उसी तरह इस ब्लॉक का भी जो व्यू बनता है वो गोल्फ कोर्स का व्यू भी उसी प्रिसाइज मेजरमेंट के साथ बनता है। ज़ाहिर सी बात है गोल्फ कोर्स से सबसे नज़दीकी ब्लॉक Sector F है या Sector G या इस तरह के सेक्टर्स आते हैं जो Overseas Prime के हैं। लेकिन फिर भी यहाँ से आपको जो घर के ऊपर यहाँ पे अगर लेट से बिल्डिंग बनाते हैं आप, तो आपको कंस्ट्रक्शन की जो परमिशन है that is thirty six feet, जो कि बहुत अच्छी खासी हाइट होती है। 36 फीट की हाइट के साथ आपको डेफिनेटली गोल्फ कोर्स का व्यू उतना ही क्लियर होगा। अभी मैंने कुछ ये बेसिक चीज़ें बता दी हैं, बाकी इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें मिनिमम स्ट्रीट विड्थ जो है वो बारह मरला और कनाल के सामने पचास फुट की है, जो कि एक अच्छी बात है। उसके अलावा प्लॉट अच्छा 360 डिग्री में देखें तो ब्लॉक की ये साइड देख लें पूरी लीनियर पार्क में आती है, इस साइड देख लें तो पूरी ग्रीनरी ही ग्रीनरी है, इस साइड पे आपका गेट बनता है, इस साइड पे भी आपकी ग्रीनरी है। तो चार में से तीन साइड जब ग्रीनरी है, एक तरफ आपकी मेन रोड है, उसके साथ मेन रोड लीड करती है आपकी टुवर्ड्स Overseas East, और जो बाकी Overseas East के सेक्टर्स हैं उसकी कनेक्टिविटी यहाँ से मिलती है। अगर हम सेक्टर के अंदर बात करें तो ऑलरेडी यहाँ पे कॉलेज की प्रीमिसेस मौजूद हैं, गर्ल्स कॉलेज और बॉय कॉलेज, तो एजुकेशन वाइज आपके एज सच को मुश्किलात नहीं पेश आएंगी क्योंकि नियर बाई डिस्टेंस पे आपको ये फैसिलिटी भी मिल रही है। तो ये था ओवरऑल Sector A और बी के हवाले से डिटेल रिव्यू कि Sector A और बी की लोकेशन कैसी है इन टर्म्स ऑफ अगर आपके पास प्रॉपर्टी है यहाँ पे तो आपको उसको मेंटेन करना चाहिए या नहीं, अगर आपके पास नहीं है तो क्या आपको यहाँ प्रॉपर्टी प्रोक्योर करनी चाहिए या नहीं। ये जो पूरी सीरीज़ बनेगी ना तमाम डिस्ट्रिक्ट की, हम Sector A और Sector B, जैसे हमने पहले ईस्ट की वीडियो बनाई थी, अब ये प्राइम वन की बनाई है। अब ये जो वीडियोस होंगी ना, इन वीडियोस को आप एंड ऑफ the let से महीने बाद या दो महीने बाद आप इस महीना पूरा चैनल को फॉलो करते हैं और डेली आपको एक ब्लॉग की वीडियो मिलती है, तो मेरा ख्याल है कि महीने बाद, डेढ़ महीने बाद आपको अगर capital smart city में अपनी इन्वेस्टमेंट पार्क करनी है तो आपको उस लिहाज से बहुत अच्छी गाइडेंस मिल जाएगी। अगर आपने इन्वेस्टमेंट यहाँ से अपनी पुल आउट करनी है, एग्जिट लेना है, तो उस लिहाज से भी आपके काफ़ी हद तक डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ये सीरीज़ में मैं कोशिश करूँगा कि बेशक जितना भी टाइम लगे, जितना भी इसमें मुझे एक पोस्ट प्रोडक्शन में टाइम आए मेरे पास, उसको मैं मेक श्योर करूँगा कि जितना मैं डिटेल से इसको एक्सप्लेन कर सकूँ मैं करूँ, ताकि मेंबर्स को जो ऑलरेडी हमारे चैनल के साथ पिछले पाँच साल से कनेक्टेड हैं, जिनकी इन्वेस्टमेंट है या जो न्यू मेंबर्स अटैच होना चाहते हैं, उनको भी अपडेट मिल सके कि ये वाला area in terms of investment या in terms of end user किस तरह का बनता है। Capital smart city new Islamabad international airport के सामने हार्डली को पाँच मिनट की ड्राइव पे, और पाकिस्तान का वाहिद प्रोजेक्ट जिसको एम टू मोटरवे पे ज़ाती इंटरचेंज इस वक्त फिजिकली मिल चुका है और टेम्प्रेरी एक्सेस भी इंटरचेंज की मौजूद है, जिसकी सबसे बड़ी एग्जांपल आपको ये टोल प्लाजा के बूथ्स नज़र आ रहे हैं जो साइट पे इस वक्त ऑपरेशन है। और अगले महीने के एंड से जब यहाँ पे प्रॉपरली चार सौ फुट रोड पे ये देख रहे हैं जो ब्राउनिंग हुई है, अगर मैं इसको एक स्लाइड पीछे करूँ टाइम लाइन को, तो ये वाला एरिया एग्जिस्ट नहीं करता था। देखिए ना, ये सारा एरिया नहीं था पहले, और अभी रिसेंट डेज़ में जिसमें चेंजेस आए हैं आपको वो भी नज़र आ रहे हैं। तो ये सारे एरिया में भी बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आनी है। बल्कि और थोड़ा देखते हैं कि चेंजेस क्या आए हैं। ये मई में इमेजेस अपडेट हुई थी ट्वेंटी थ्री में, तब आपके सामने है। उसके अलावा दिसंबर ट्वेंटी टू, नवंबर ट्वेंटी टू और अभी twenty November twenty one Google Earth images. ये इमेजेस तब की हैं और ये इमेजेस आज की हैं। आपको ये चार सौ फुट रोड भी नज़र आ रहा है, ट्वेंटी लेन का गोल्फ कोर्स भी फिजिकली ज़मीन पे नज़र आना शुरू हो गया है। गोल्फ कोर्स के अंदर मार्की जो है वो भी, और प्लस जो टू सेवेंटी फाइव कनाल का फाउंटेन पार्क यहाँ बनना है उसकी फिजिबिलिटी भी ऑन ग्राउंड आपको ज़मीन पे नज़र आने लग जाएगी। हाँ, इंटरचेंज से अगर मैं डिस्टेंस की बात करूँ इन जनरल, तो राइट now इस इंटरचेंज से डिस्टेंस को देखा जाए, वैसे प्रॉपरली मेजरमेंट के साथ तो मैं मास्टर प्लान में देख सकता हूँ कितना डिस्टेंस बनता है इसका, बल्कि ये वाले साइड से अगर देखा जाए इंस्टेड ऑफ दैट आप इसको Overseas East वाली साइड से देख सकते हैं। तो इंटरचेंज से मेरे ख्याल में इस ब्लॉक का डिस्टेंस जो बनता होगा that is around five kilometre का डिस्टेंस बनता है। मोटरवे से दो पाँच किलोमीटर और रिंग रोड से दो किलोमीटर ये ओवरऑल ब्लॉक की लोकेशन बनती है। So viewers this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।